Hello dear students, welcome to PVRstudy. Students, आज हम बात करेंगे प्रॉफिट एंड लॉस के कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि टीचर भर्ती परीक्षा में पूछे गए हैं। जी हाँ, बिल्कुल आप देख पा रहे होंगे इस घेरे के अंदर क्वेश्चन लिखा गया है। यह अध्यापक भर्ती परीक्षा में पूछा गया सवाल है और आपका ये चाहे टेट हो, CTET हो, UPTET हो, सबके लिए महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। देखो, पहला क्वेश्चन हम इसी दूसरे वाले को ही हल करेंगे। सबसे पहले ये सॉल्व पेपर है एक प्रकार से, इसमें आपको सोल्यूशन भी मिल जाएगा, लेकिन मैं उसको समझा दूंगा आपको कि कैसे कैसे हुआ है, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट्स सोल्यूशन से भी नहीं समझ पाते हैं कि कैसे इसको हल कर दिया गया है। देखिए, कहता है कि एक व्यक्ति यक्स, मतलब एक व्यक्ति है जिसका नाम है यक्स, ठीक है, सौ रुपये की वस्तु को दस प्रतिशत की हानि से व्यक्ति वाई को बेच देता है। मतलब दो व्यक्ति हैं, एक का नाम यक्स है, एक क्या है, वाई है। ये जो बच्चा यक्स वाला व्यक्ति है ना भैया, ये वाई को क्या करता है, कोई वस्तु बेचता है, और वस्तु की कीमत कितनी थी यहाँ पे देखो, सौ रुपये है वस्तु की कीमत, उसे वो वाई को दस प्रतिशत की हानि से बेच देता है, क्योंकि इसकी कोई गरज है भैया, इस समय इसकी कोई मुसीबत चल रही, तो ये हानि में ही अपना सौदा बेच दे रहा है। अब आगे देखो क्या कहता है क्वेश्चन के अंदर में, कह रहा है कि वाई उस वस्तु को दस प्रतिशत लाभ से व्यक्ति जेड को बेच देता है। मतलब गुरु गुरुवर रह गए, चेला शक्कर हो गए, ये कहावत सुना था ना आपने। तो वो तो भैया लाभ पे बेचा था, हानि पे बेचा था पहले, लेकिन ये दस प्रतिशत की हानि पर लेकर के उससे लिया था भले, बाकी ये इसने क्या किया, दस प्रतिशत का लाभ पर जेड को बेच दिया। अब कह रहा है वाई ने किस मूल्य पर वस्तु को बेची है ये बताओ। मतलब देखो बड़ा अजीब सा सवाल है ना। कहता है एक बार फिर से सुन लो, जितना बार क्वेश्चन पढ़ोगे उतना बेहतरीन समझ में आता है कि व्यक्ति जो यक्ष था वो सौ रुपये की वस्तु को दस प्रतिशत की हानि से वाई को बेचता है, इतना ठीक है। वाई उस वस्तु को दस प्रतिशत के लाभ से व्यक्ति जेड को बेच देता है। तो बताइए कि जेड ने उसे जो है कितने रुपए में ख़रीदा या फिर वाई ने उसे कितने रुपए में बेचा। देखो सीधी सी बात है, मैं दिखा दूं, उसके बाद मैं इसका सोल्यूशन भी इसमें जो है वो भी दिखा दूंगा। देखो वस्तु थी सौ रुपये की, ये दस प्रतिशत की हानि पे बेचा, मतलब दस रुपये कम हो गया, मतलब नब्बे रुपया में किसको दिया, नब्बे रुपये में वाई ने खरीदा। अब वाई नौ प्रतिशत का लाभ पाएगा। इस बात पे ध्यान देना विशेष, बच्चे यहीं पे गलती करते हैं। वाई का जो नौ प्रतिशत का लाभ है वो क्या करते हैं, सौ पे नौ प्रतिशत निकाल देते हैं। हाँ, तो सौ का नौ प्रतिशत नहीं निकालोगे आप, किसका निकालोगे आप, जरा सोचो और बताओ। सॉरी मैं नौ प्रतिशत बोल रहा हूँ, दस प्रतिशत, ठीक है। हाँ, तो आप क्या करोगे, हंड्रेड का दस परसेंट नहीं निकालोगे, नहीं। देखो एक बार फिर से समझो भाई, अच्छे से समझना है ना। हंड्रेड है, हंड्रेड में दस परसेंट की हानि पर बेचा, मतलब वो आ, पहला बंदा जो था यक्स, वो नब्बे रुपये में बेच दिया। अब जो वाई है ये जेड को दस प्रतिशत के लाभ पे बेचता है। देखो यहाँ पे लिखा है ना, वाई उस वस्तु को दस प्रतिशत के लाभ से जेड को बेच देता है।
तो अब कुछ बच्चे क्या करते हैं मिस्टेक यहाँ पर कि जो हंड्रेड है ना इसका दस परसेंट निकाल देते हैं और उनको ये लगता है कि दस परसेंट लाभ यानी कि जो जेड है वो एक सौ दस रुपये में ख़रीदा, और इसलिए देखो ऑप्शन भी यहाँ पे आपको दिए जाएंगे एग्जाम में कंफ्यूज करने के लिए, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। <clears throat> देखो सीधी सी बात है, वो नब्बे रुपये में ख़रीदा था तो लाभ जो उसको मिलेगा जितने वो ख़रीदा है उसी पे लाभ मिलेगा ना। तो इसका दस प्रतिशत, ठीक है, इसका दस प्रतिशत कितना होगा, नौ रुपया होगा। कितना होगा, नौ रुपया होगा। मतलब कुल मिलाकर के फाइनल में नब्बे में ख़रीदा था, नौ रुपया लाभ मिल गया, नाइन्टी नाइन में बेचेगा। कितने में, नाइन्टी नाइन रुपया इसका आंसर होगा। इसमें देखो ऑप्शन दिए गए हैं, हंड्रेड भी है, एक सौ दस भी है, नाइन्टी नाइन है, एक सौ एक है। तो कुछ बच्चे क्या करते हैं, अधिकांश उनके दिमाग में आता है कि ये एक सौ दस में बेचेगा। क्यों? क्योंकि इसका जो है ये सौ था, फिर दस प्रतिशत की हानि पे उसने बेचा, ठीक है, लेकिन फिर ये क्या करेगा, लाभ पे बेचेगा, दस प्रतिशत उसका एक सौ दस हो जाएगा, जबकि ऐसा नहीं है। देखो इसका सोल्यूशन में भी ऐसा ही कुछ दिया गया है, लेकिन थोड़ा लंबा है, आपको ऐसे करने में काफ़ी टाइम लगेगा, तो कंपटीशन एग्जाम में आपको जल्दी करना है। क्वेश्चन पढ़ने में ज़्यादा टाइम लगेगा, समझने में, बाकी हल करने में देर नहीं लगेगा। अगला सवाल देखिए, कह रहा कि एक वस्तु का क्रय मूल्य जो है उस वस्तु पर अंकित मूल्य का चौंसठ प्रतिशत है, खरीद पर बारह प्रतिशत की छूट देने पर प्रतिशत लाभ कितना होगा। क्वेश्चन आपको यहाँ पर ध्यान से देखना है। वस्तु का क्रय मूल्य, क्रय मूल्य का मतलब होता है भैया कास्ट प्राइस, जिसे बोलते हैं सीपी। तो वस्तु का जो सीपी है वो कह रहा है कि वस्तु पर अंकित मूल्य, अंकित मूल्य मतलब होता है प्रिंट प्राइस। जैसे आपने देखा होगा कोई भी वस्तु लेते हो उसमें प्रिंट रहता है, और प्रिंट ना इतना हाईएस्ट करते हैं वो कि खरीदने वाला मतलब पागल हो जाए एक प्रकार से। आपने देखा होगा बहुत सारी ऐसी वस्तुएं जिनमें प्रिंट बहुत हाई होता है, मिल जाता है कितना सस्ते में, लोग सोचते हैं बहुत आसान मतलब मिल गया, बहुत सस्ता मिल गया। तो फिलहाल हम इस पे नहीं चलेंगे, अपने टॉपिक पे चलते हैं। कह रहा है कि एक वस्तु का क्रय मूल्य वस्तु पर अंकित मूल्य का चौंसठ प्रतिशत है। अब हमें क्या है कि इसमें क्रय मूल्य दिया नहीं है, हमें कास्ट प्राइस नहीं दिया, मुझे नहीं पता कि क्या है। कह रहा कि अंकित मूल्य का चौंसठ प्रतिशत है, अंकित मूल्य का, ये बात ध्यान रखना कि जो क्रय मूल्य है वो अंकित मूल्य पर निर्भर है। तो सबसे पहले हम मानेंगे कि अंकित मूल्य मान लो यक्स है या सौ मान लो, ज़्यादा आसान रहेगा सौ पे हल करना। हमने मान लिया कि वस्तु का जो प्रिंट प्राइस है हंड्रेड रुपये है। अब कह रहा है कि उसका जो क्रय मूल्य है वो अंकित मूल्य का चौंसठ प्रतिशत है, मतलब सौ का चौंसठ प्रतिशत, भैया प्रतिशत जो है सौ पे ही निकाला जाता है, तो सीधी सी बात है चौंसठ होगा। आपको ये तो आता ही है, बेसिक मैथ अगर आती तो इसको कर लोगे। तो सौ का चौंसठ प्रतिशत कितना हो जाएगा, चौंसठ हो जाएगा। कह रहा कि यदि खरीद पर बारह प्रतिशत की छूट देने पर प्रतिशत लाभ क्या होगा। भैया देखो छूट किस पे मिलेगी, सीधी सी बात है, तुम ये जान लो कि अगर प्रिंट प्राइस सौ रुपये है तो छूट भी सौ पे ही मिलेगी ना, ना कि चौंसठ पे मिलेगी, क्योंकि चौंसठ तो उसका कास्ट प्राइस है, हाँ उसका क्रय मूल्य है। तो जब हम हंड्रेड पे बारह परसेंट की छूट देंगे मतलब अट्ठासी रुपये आएगा। कितना आएगा, एट्टी एट रुपये आएगा ना। अरे यार सीधी सी बात है, सौ में से बारह घटाओगे क्योंकि बारह परसेंट की छूट है, एट्टी एट रुपये आया। कह रहा प्रतिशत लाभ कितना है, अरे भाई साहब पहले लाभ तो पता करो, प्रतिशत लाभ तो बाद में आएगा।
लाभ कैसे पता करोगे? देखो लाभ पता करने के लिए सीधा है, सिंपल सा फंडा है। आपको क्या करना है, चौंसठ और अट्ठासी को घटाना है। चौंसठ और अट्ठासी को आपस में घटाओगे, ये लो ये लो घटा लो, आठ में से चार गया चार, ये दो, चौबीस रुपया क्या हो जाएगा, ये चौबीस हो गया ना। अब इसका प्रतिशत निकाल लो, प्रतिशत निकालना जानते हो ना, कह रहा कि प्रतिशत लाभ बताइए। भैया प्रतिशत लाभ बराबर मैंने आपको कितना बार बताया है, लाभ, लाभ कितने का, चौबीस गुणे सौ बटे कितना हो जाता है, अरे बटे वही हो जाता है जो उसका मेन प्राइस होता है। हाँ, लाभ कितने पे मिला है, कितने की बात हो रही, सौ की बात हो रही ना, हंड्रेड की बात हो रही कि नहीं? बिल्कुल हंड्रेड की बात हो रही। लेकिन इसका जो फाइनल आंसर अगर आप निकालोगे तो क्या हो जाएगा, एक बार मैं फिर से बता दे रहा हूँ, प्रतिशत लाभ बराबर लाभ गुणे सौ बटे कॉस्ट प्राइस होता है, जितने में खरीदा गया क्रय मूल्य चौंसठ हो जाएगा। इनको जब आप हल करोगे, आप इनको काट दो, आठ से कट जाएंगे, आठ त्रिक चौबीस, आठ अट्ठाईस चौंसठ, इसको चार से काट दो दो आ जाएगा, इसको चार से काट दो पच्चीस आ जाएगा, पच्चीस तीन पचहत्तर आ जाएगा, पचहत्तर बटा दो आएगा, पचहत्तर बटा दो मतलब इसका आधा कितना होगा, थर्टी सेवन पॉइंट फाइव होगा ना। हाँ, यानी इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, थर्टी सेवन पॉइंट फाइव हो जाएगा। ये डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ये देखो इधर साइड में मैं आपको सोल्यूशन भी इसका दिखा देता हूँ। ये देखो इसका सोल्यूशन भी आपके सामने आ गया है जो मैंने अभी तक लगाया, ये इसमें साल पेपर में ये लगाया गया है। वैसे तरीका है थोड़ा सा ये बड़ा है, चूँकि ये सिस्टम से लगाए डिटेल में, तो हमें क्या करना है, कंपटीशन में सिर्फ और सिर्फ आंसर फाइंड करना होता है, तो डिटेल में हल करने से कोई मतलब नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें मैं सभी क्वेश्चन नहीं समझाऊंगा क्योंकि सभी समझाने का कोई मतलब नहीं है। आप इसमें खुद से भी कर सकते हो क्योंकि बहुत आसान आसान से सवाल दिए गए हैं। आप क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए। अगला चौथा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि सौ संतरे सौ संतरे रुपया चार सौ में खरीदे गए और साठ रुपया प्रति दर्जन की दर से बेच दिए गए, तो प्रतिशत लाभ ज्ञात कीजिए। भैया सीधी सी बात है, संतरे कितने हैं, सौ संतरे हैं। कह रहा कि साठ रुपया प्रति दर्जन के हिसाब से बेच दिए गए। अब तुम पहले ये दिमाग लगाओ कि सौ संतरे में कितने दर्जन होंगे। एक दर्जन में बारह होता है ना, बारह अट्ठे छियानबे होता है, क्यों कोई दिक्कत किसी को नहीं ना। बारह पंजे साठ, बारह छंग बहत्तर, बारह सौ चौरासी, बारह अट्ठे छियानबे, आठ दूना सोलह, आठ एक कम आठ एक नौ ना। मतलब कि सौ केला में कितना, संतरे में कितना दर्जन हो जाएगा, आठ दर्जन। कितना हो गया, आठ दर्जन, और चार बच भी रहा है। और भैया साठ रुपया प्रति दर्जन कह रहा बेचा गया है। भाई सीधी सी बात है, साठ रुपया प्रति दर्जन बेचा गया। अगर आठ दर्जन संतरा बेच दिया गया तो आठ से इनका गुणा कर लो, आठ छंग अड़तालीस, ये चार सौ अस्सी रुपया में क्या किया, कितने में बिका, आठ दर्जन चार सौ अस्सी रुपये में बेचा। हाँ, अब यहाँ से दिमाग लगा लो आप कि साठ रुपये प्रति दर्जन बेचा गया, मतलब एक संतरा का कीमत कितना हुआ, पाँच रुपये हुआ ना। और जो तुम्हारा ये चार बच रहा है ना, ये जो चार बच रहा है इसका भी तो पाँच चौक बीस रुपये हो गया, यानी कुल मिला करके संतरा कितने में बिचा, टोटल संतरा पाँच सौ रुपये में बिका। कितने में बिका, पाँच सौ में। नहीं समझ में आया तो वीडियो को थोड़ा आगे पीछे करके देखिए। और जो भी नए छात्र जुड़े हैं भैया, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन ऑन करें। अगर आप इसे यूट्यूब पर डेमो के रूप में देख पा रहे हैं या फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज PVRstudy को फॉलो अवश्य करें। एक बार मैं इसको फिर से डिस्क्राइब करूंगा क्योंकि कुछ लोग कंफ्यूज होते हैं। देखो यहाँ पे ध्यान से देखो, प्यार से देखो। वैसे तो मैं इसको बताने वाला नहीं था लेकिन फिर भी बता दे रहा हूँ। कह रहा कि सौ संतरे चार सौ रुपये में खरीदे गए तथा साठ रुपये प्रति दर्जन की दर से बेच दिए गए, तो प्रतिशत लाभ ज्ञात कीजिए। संतरे कितने हैं, सौ हैं। सौ संतरे कह रहा कि चार सौ रुपये में खरीदे गए, मतलब एक संतरा की कीमत कितना है, एक संतरा की कीमत इन्होंने चार रुपये दिया है। सीधी सी बात है क्योंकि सौ संतरा है, चार सौ रुपये दिए हैं, एक संतरा की कीमत चार सौ रुपये दिए हैं, लेकिन साठ रुपये प्रति दर्जन की दर से बेच रहे हैं। एक दर्जन में बारह वस्तुएं होती हैं, तो साठ रुपये प्रति दर्जन का मतलब ये पाँच रुपये में एक संतरा बेच रहे हैं, यानी चार सौ रुपये में खरीदे थे, अगर पाँच रुपये में एक बेच रहे हैं तो सौ का कितना हो जाएगा, पाँच सौ। ये दूसरा तरीका हो गया, आसान तरीका ना। यानी इन्होंने कितने में बेचा, पाँच सौ रुपये में बेचा है, चार सौ में ख़रीदा था, तो इनको लाभ कितना मिल रहा है, सौ रुपया मिल रहा है ना, सौ रुपये का लाभ मिल रहा है। लाभ प्रतिशत तुमको लगाना है। लाभ प्रतिशत का सूत्र अभी अभी मैंने बताया था, हानि प्रतिशत का भी बताया था। क्या होता है, लाभ प्रतिशत बराबर होता है ये देख लो यहाँ पे, लाभ गुणे सौ बटा क्रय मूल्य, लाभ गुणे सौ बटा क्रय मूल्य। भाई दर्जन के हिसाब से बात हो रही है तो लाभ कितने का हो रहा है, लाभ कितने का हो रहा है, वो थोड़ा सा रुक जाना, ये सब आ गए स्क्रीन पे। देखो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आपको थोड़ा अजीब सा लगेगा, ये समझ में थोड़ा कम आएगा इसमें जो हल है ना, लेकिन मैं आपको आसान तरीका बताता हूँ। अभी भी मैंने आपको बताया कि भैया लाभ इनको सौ रुपये का मिल रहा है ना, सौ रुपये का क्यों मिल रहा है, चूँकि इन्होंने चार सौ रुपये में ख़रीदा था और ये पाँच सौ रुपये में बेच रहे हैं, इसका मतलब इन्हें सौ रुपये का लाभ मिल रहा है। तो लाभ प्रतिशत बराबर सूत्र होता है लाभ गुणे सौ बटा क्रय मूल्य। तो लाभ कितना है, सौ रुपये का है, लाभ गुणे सौ होता है, सौ कर दिया बटा क्रय मूल्य कितने में ख़रीदा इन्होंने, चार सौ में ख़रीदा था, बस काट दो, हो गया, ये लोग कट गया, चार से काट दो पच्चीस आया, यानी कुल मिलाकर के कितने का हुआ, ट्वेंटी फाइव परसेंट का क्या हुआ, लाभ हुआ। कितने का हुआ, पच्चीस परसेंट का लाभ हुआ। ओके, समझ में आया ना। चलिए अब आप पांचवा क्वेश्चन देखो ध्यान से, इसको खुद से कर लेना। कह रहा पाँच रुपये की, पाँच रुपये के छः की दर से, इसका मतलब ये है पाँच रुपये की छः की दर का ये मतलब है भैया कि पाँच रुपये में छः केले दिए गए हैं, ठीक है, कितने में, पाँच रुपये में छः केले बेचे गए हैं। बेचे गए हैं नहीं, पहले खरीद रहा है, बेचेगा बाद में ना। पाँच रुपये के छः केले खरीद रहा है और छः रुपये की पाँच केले बेच रहा है, तो बताइए कितना प्रतिशत का लाभ होगा। इसको आप खुद से करना और फिर मुझे बताना, क्योंकि मैं अब हर एक क्वेश्चन यहाँ पे बताऊँ तो कोई मतलब नहीं है। आगे बढ़ें।
आगे देखिए अगला एक क्वेश्चन जो मैंने छोड़ दिया था, शायद छूट गया था, इसको देख लो। कह रहा कि 144 पेन बेचने पर, 144 पेन को बेचने पर राम को 6 पेनों के विक्रय मूल्य के बराबर की क्या होती है, हानि होती है। जब 144 पेन बेच रहा है तो उसे कितनी की हानि हो रही, 6 पेनों के विक्रय मूल्य मतलब सेलिंग प्राइस के बराबर क्या होता है, लॉस होता है। तो पूछ रहा है कि लॉस का जो परसेंटेज है वो कितना है। देखो यहाँ पर सिंपल सा है, आपको कुछ चीज़ें मानना होगा। जैसे कि विक्रय मूल्य अगर नहीं दिया गया है तो हम मान लेंगे, कुछ भी मानते हैं, कभी कभी देखो हंड्रेड मानते हैं, कभी वन मान लेते हो, कभी यक्स मान सकते हो। तो यहाँ पर सबसे आसान लग रहा है कि वन मान लो। तो अगर हमने मान लिया कि माना एक पेन का जो विक्रय मूल्य है, एक पेन का जो सेलिंग प्राइस है वो एक रुपया है, एक रुपया अगर मान लिया तो भैया इस तरह से वन फोर्टी फोर पेन का जो सेलिंग प्राइस है वन फोर्टी फोर रुपया हो जाएगा। चूँकि एक सौ चौवालीस पेनों को बेचने पर छः पेन के विक्रय मूल्य के बराबर हानि होती है, ये क्वेश्चन में कह रहा है, इसलिए जो हानि है वो कितना होगी फिर छः रुपया होगी। कितना होगी, छः रुपया होगी। क्यों भाई, एक पेन का विक्रय मूल्य एक रुपया है तो छः पेन का विक्रय मूल्य छः रुपया ही तो होगा ना, क्योंकि कह रहा था कि जो हानि होती है वो छः पेन के विक्रय मूल्य के बराबर ही तो होती है। इसलिए एक सौ चौवालीस पेन का जो क्रय मूल्य होगा, उसका कास्ट प्राइस होगा, खरीदा गया प्राइस होगा, वो विक्रय मूल्य धन हानि होगा। हाँ क्यों भाई, जब अगर कोई चीज़ खरीदता है कोई तो अगर उसको बेचने के बाद हानि हो जाती है तो हानि उसकी जो है कहाँ जाती है, जितने में वो बेचा है प्लस उसको जोड़ता है तभी तो हानि आएगी ना। समझ में आया ना, ये चीज़ें आपको कम समझ में आई, थोड़ा समझ लो ऐसे। जैसे मान लो कि आपने आ, एक सेकंड के लिए यहाँ समझो कि आपने सौ रुपया का एक किलो मान लो चलो आम खरीदा, आम की हम क्या करते हैं, बिक्री करते हैं। हमने सौ रुपये में आम खरीदा और उसको कितने में बेचा, नब्बे रुपये में बेचा, और हमें दस रुपया की हानि होती है। दस रुपये की क्या होती है, हानि होती है। अगर आपसे कोई पूछे कि ये बताओ भैया, ये बताओ बाबू कि आपका जो लागत मूल्य था वो कितना रुपये था, कैसे निकालोगे क्रय मूल्य, तो क्या करेंगे हम, क्रय मूल्य हम निकालेंगे। हमें पता है कि नब्बे रुपये में बेचे हैं, हमें दस रुपये की हानि होती है, नब्बे में हमने बेचा है, तो नब्बे को हमने क्या किया, दस रुपये इसको जोड़ा तो सौ रुपये आया। मतलब कि जितने में बेचा था वो और जो हानि हो रही थी वो, दोनों को जोड़ा तो क्या है, लागत आया ना। तो वैसे यहाँ किया गया। देखो विक्रय मूल्य कितना है, एक सौ चौवालीस है, क्योंकि एक सौ चौवालीस में एक सौ चौवालीस में बेची जा रही है, प्लस हानि छः रुपये की हो रही, दोनों जोड़ा तो ये आया वन फोर्टी फोर। ये वन फोर्टी फोर क्या है, ये कौन सी नई बला है, वन फोर्टी फोर क्या है, इसका क्रय मूल्य है। हाँ, अब इसमें कह रहा था कि इसका हानि परसेंटेज ज्ञात कीजिए, तो हानि परसेंटेज बराबर होता है हानि गुणे, हानि कितने की है, एक सौ पचास की है, नहीं वो तो क्रय मूल्य है। हानि कितने रुपए की हो रही है, कह रहा छः रुपये की ना, तो हानि होती है गुणे हंड्रेड अपान कास्ट प्राइस जो होता है क्रय मूल्य एक सौ पचास अभी आया था। ये काट दो, जीरो से जीरो कट गया, एक जीरो से एक जीरो कट गया, पाँच से काट दो, पाँच तीन पंद्रह, पाँच से काटोगे पाँच दूना दस, तीन से काट दो, क्यों भैया ऐसे तो होगा ना, पाँच से काट दिया, पाँच दूना दस, पाँच तीन पंद्रह, तीन से काट दो, तीन दूना छः, दो का दो में गुणा कर लो चार परसेंट, कितना आएगा? फोर परसेंट। कितना? चार प्रतिशत। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप निसंकोच कमेंट करिए। हाँ, अगर आप इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया और यूट्यूब पे डेमो देख पा रहे हैं तो भैया तुरंत लाइक करें। अगर कोई सवाल है तो बताइए, और ये भी कमेंट करके बताइए क्या वाइट बोर्ड पे ज़्यादा अच्छा रहता है क्या, वाइट बोर्ड पे हो या यहाँ पे हो। देखो यहाँ पे हमारे लिए आसान होता है कि हमें क्वेश्चन नहीं लिखना पड़ता है, और वाइट बोर्ड पे क्या है फिर क्वेश्चन लिखने पड़ते हैं। अभी जल्दी ही हम डिजिटल बोर्ड और प्रोजेक्टर वगैरह की व्यवस्था कर रहे हैं, कुछ और भी सिस्टम डेवलप होगा, लेकिन थोड़ा टाइम लगेगा। हाँ, अगला सवाल बड़ा अजीब सा है। देखो भैया ये अछली मछली के बारे में है। कुछ लोग नहीं खाते हैं, उन लोगों को बड़ी मुसीबत होती है। वैसे हम भी तो नहीं खाते हैं, लेकिन फिर भी पढ़ना तो पड़ेगा। देखो कह रहा कि एक ताज़ा मछली को सुखाने पर उसका भार एक बटा तीन रह जाता है। कितना? एक बटा तीन रह जाता है। सुनीता पंद्रह सौ किलो ताज़ा मछली खरीदती है और उसे पच्चीस रुपये प्रति किलो के भाव से मिलता है। उसको सुखा करके वो अस्सी रुपये प्रति किलो के भाव से बेच देती है। तो इस प्रकार वो कितने रुपए कमाएगी? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से फटाफट आप सभी कमेंट करके बता दो मुझे, इसमें से पैंतीस सौ रुपये कमाएगी, पच्चीस सौ, सत्ताईस सौ, तीन हज़ार, कितना कमा लेगी? पहले तो हम चलते हैं पूरे क्वेश्चन पे विचार करते हैं। देखो इसका सोल्यूशन दिया है, लेकिन मैं उस सोल्यूशन को आपको बताऊंगा, लंबा हो जाएगा, ऐसे समझ लो मोटा मोटा। पहले हमें ये निकालना है, कह रहा कि वह कितना लाभ कमाती है। हाँ, तो पहले हमें ये निकालना है कि उसने लगाया कितना था और कमाया कितना। देखो भैया सीधी सी बात है, बहुत ही अच्छा है सवाल, यहाँ पर मज़ेदार है। कह रहा कि मछली को सुखाने पर उसका भार एक बटा तीन रह जाता है। सुनीता ने पंद्रह सौ किलो खरीदा था और पच्चीस रुपये के हिसाब से। तो पहले हम ये देखेंगे कि पच्चीस रुपये के हिसाब से जो उसने खरीदा था पंद्रह सौ किलो, कितना रुपये लगाया है। तो पंद्रह सौ किलो खरीदा था पच्चीस रुपये की भाव से, तो दोनों जीरो यहाँ पे लिख लेंगे। पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, हासिल आया बारह, पच्चीस से कम पच्चीस, बारह कितना होगा पच्चीस, दस पैंतीस दो सैंतीस। यानी कि उसने क्या किया, सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये मछली खरीदने में लगाया था। कितना लगाया भैया? साढ़े सैंतीस हज़ार में मछली खरीदा था। कह रहा कि मछली को सुखाने पर उसका भार एक बटा तीन रह जाता है और उसने क्या किया, सुखा करके अस्सी रुपये के भाव से बेचा। मतलब पच्चीस में खरीदा था, सुखाने के बाद अस्सी रुपये के भाव से बेचा, इतना महंगा बेचा। लेकिन हाँ, उसने सुखा दिया था मछली को, उसका वजन कम हो गया था। तो अब यहाँ पे ध्यान दो, अगर मछली को सुखाएगी तो कितना बचेगी, जरा ये देखो भैया, पंद्रह सौ किलो मछली है, हाँ, इसको सुखाने के बाद एक बटा तीन बचती है। इसका एक बटा तीन निकालोगे बच्चा, निकालोगे बाबू, पाँच सौ आएगा। यानी सुखाने के बाद उसकी कुल मछली कितने बची, केवल पाँच सौ किलो बची, केवल पाँच सौ किलो बची। पहले वो मछली थी कितना, उस, आ, हाँ पाँच सौ किलो, ठीक है, पाँच सौ किलो बची, पहले पंद्रह सौ किलो थी। अब अगर पाँच सौ किलो मछली को अस्सी के भाव से बेचा जाए, क्या किया जाए, एक बार फिर से सुनिए।
कि 1500 किलो मछली को 25 के भाव से बेचा जाता है और 500 किलो मछली को 80 के भाव से बेचा जाए तो कितना रुपया मिलेगा? आठ पंचे चालीस, ये तीनों जीरो लिख लो, मतलब चालीस हज़ार। यानी अस्सी रुपये के भाव से अगर मछली बिक जाएगी जो पच्चीस में खरीदी थी, तो भले वो 500 किलो ही है, उसका चालीस हज़ार रुपये मिलेगा। तो अगर लाभ की राशि हम देखें तो हमें ये दोनों राशि घटानी होंगी। ये दोनों क्या करनी होंगी? घटानी होंगी। चालीस हज़ार से सैंतीस हज़ार पाँच सौ घटाओगे, भैया बाबू राजा देखो, अगर सैंतीस हज़ार घटाते तो तीन हज़ार का फ़ायदा होता, लेकिन सैंतीस हज़ार तो घटाना नहीं है, इसमें से पाँच सौ और घटाना है, मतलब पच्चीस सौ का फ़ायदा होगा। कितने का फ़ायदा होगा? उसे पच्चीस सौ रुपये का लाभ होगा। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। देखो यहाँ पे उत्तर अगर तुम देखोगे, देखने की चाहत रखते हो तो यहाँ से देख लो, ये देखो पच्चीस सौ आया ना, ठीक है, समझ में आ रहा ना। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, जल्दी जल्दी फटाफट चले रहो।
अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिए, सातवां नंबर क्या कहता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है इसमें, जरा ध्यान देना। कह रहा है कि किसी वस्तु का अंकित मूल्य पाँच सौ रुपये है और दुकानदार पाँच प्रतिशत का क्या देता है, उसमें बट्टा देता है, मतलब पाँच परसेंट का बोल रहा है कि बच्चा डिस्काउंट भी मैं दे रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद पाँच परसेंट का डिस्काउंट देने के बाद भी वो पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट अर्न करता है। तो बताइए कि वस्तु की कुल लागत कितनी है। लागत का मतलब वही आपको निकालना है, सीपी, कॉस्ट प्राइस निकालना है। ऑप्शन दिए गए हैं two eighty, four twenty five, two twenty five and three eighty. देखिए इस तरह के क्वेश्चन की एक ट्रिक होती है, वो मैं आपको बताऊंगा, जिसमें ट्रिक होती है वो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। इस तरह के क्वेश्चन की ट्रिक होती है, देखो ये टाइप क्या है पहले ये सुन लो। ये टाइप कुछ ऐसे बनता है कि किसी वस्तु पर डी परसेंट बट्टा देने के बाद भी अगर पी परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है तो उसका पीपी मतलब प्रिंट प्राइस इक्वल होता है C P into hundred plus P upon hundred minus D. देखो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, आप इस ट्रिक को लिख लीजिए, उसके बाद फिर मैं इसको सॉल्व करूँगा, ठीक है। ये होता है पीपी, पी मतलब है प्रिंट प्राइस, हिंदी में बोलेंगे अंकित मूल्य, ठीक है। अंकित मूल्य बराबर होता है सीपी, सीपी मतलब कॉस्ट प्राइस, हिंदी में होगा क्रय मूल्य, ठीक है, ओके। इंटू ऊपर ये हो जाएगा हंड्रेड प्लस पी, पी का मतलब ये है बच्चा जितने का वो प्रॉफिट अर्न कर रहा है, और ये हंड्रेड माइनस डी, डी का मतलब है कि कितने का वो डिस्काउंट दे रहा है। बात समझ में आई ना। जैसे अगर ऊपर दिए गए क्वेश्चन हम हल करें इसके अकॉर्डिंग तो क्या बनेगा, जरा ध्यान देना। ऊपर दिए गए डाटा के अकॉर्डिंग अगर हम इसको हल करें तो पीपी मतलब अंकित मूल्य यहाँ पर 500 दिया है, देखो ये क्वेश्चन में दिया था ना 500, बराबर सीपी, सीपी मतलब क्रय मूल्य यानी कि वस्तु की जो लागत है ये हमें निकालना था। चलो मान लो कि सीपी को हम ऐसे सीपी लिख देते हैं चूंकि दिया नहीं है, into hundred plus P, P मतलब जितना प्रॉफिट उसको मिल रहा है। क्वेश्चन में देखो कह रहा था कि 25% का लाभ फिर भी कमाता है, मतलब ये 25% उसका प्रॉफिट है, हंड्रेड प्लस पी यानी कि 125 हो जाएगा, हंड्रेड माइनस डी मतलब जितने का वो डिस्काउंट दे दे रहा था, 5% का डिस्काउंट दे रहा था, क्वेश्चन मैंने पहले पढ़ा है, तो ये हो जाएगा 95।
ठीक है, तो फाइनल में अगर आप हल करोगे तो क्या बनेगा बच्चा, जरा ध्यान से देखो, आपका ये बन जाएगा C P into one twenty five. Calculation तो आप सबको करना आता है, इसमें तो किसी को कोई लफड़ा नहीं ना, कोई किसी को कोई बीमारी तो नहीं ना कोई प्रकार की। सी पी का 125 में गुणा करोगे, ये इसके खोपड़ी पे जाके चढ़ जाएगा, 95 का 500 में गुणा हो जाएगा। और फाइनल में मैं आपको एक बार में दिखाऊंगा, नहीं देखा अगर आपने तो वीडियो को पीछे करके देखिए। ये हो जाएगा सी पी इक्वल क्या हो जाएगा भैया, नीचे 95 था ना, तो ये 500 का मल्टीपल हो जाएगा बाबू 95 में, 125 इधर आके भाग में हो जाएगा। बस ये हो गई पूरी कहानी। इसको क्या करोगे आप, डिवाइड कर दो, काट पीट दो, छोटा छोटा कर दो थोड़ा सा, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, इसको पच्चीस से काटोगे पच्चीस दूना पचास, ये बीस आ गया, पाँच से काट दो बच्चा, पाँच एक कम पाँच, पाँच चौका बीस, चार आ गया, चार का गुणा कर दो पंचानबे में, चार पंचे बीस, हासिल आया दो, चार नौ छत्तीस, दो अड़तीस, तीन सौ अस्सी रुपया। सभी को समझ में आया ना? अगर किसी को कोई डाउट है तो निसंकोच बताइए। कुछ बच्चे सोचते हैं कि व्हाइट बोर्ड पे पढ़ाएं, ठीक है आप कमेंट करना, हम व्हाइट बोर्ड पे पढ़ाएंगे, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन देखो यहाँ पर मैं पूरी चीज़ें तो बताता हूँ ना, अभी अभी जो मैंने मिटा दिया, जो हट गया स्क्रीन से, उसको वीडियो को थोड़ा सा बैक करो, फिर से वो आ जाएगा, और उसको लिखने के बाद इसको देख लेना। इसमें तो कोई हैरानी नहीं ना, कोई मुसीबत नहीं ना, ठीक है। इतना हो गया, लिख लो। देखिए बहुत सारी ट्रिकें हैं, ये देखो इसमें जो लगाया बड़ा लफड़ा वाला है, इतना बड़ा लगाओगे तो आप लोग को समझ में नहीं आएगा ये कैसे किया ना, ये चीज़ थोड़ा सा बड़ा लग रहा है ना आपको। चलिए आगे चलें, ये साल पेपर है आपके लिए। यदि क्रय मूल्य दोगुना कर दिया जाए तो लाभ तीन गुना हो जाता है, तो लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पर कितना बड़ा लफड़ा किया गया ना, हाँ लाभ प्रतिशत निकाला गया, लास्ट में हंड्रेड परसेंट आया है। क्वेश्चन देखो क्या कहता है, ये इस टाइप का क्वेश्चन है कि यदि आ, किसी वस्तु का एस पी डबल हो जाता है तो उसका प्रॉफिट तिबल हो जाता है, तो प्रॉफिट कितने प्रतिशत का होगा ये निकालना है। चलिए मैं आपको छोटा कंसेप्ट बताता हूँ और थोड़ा सिस्टम से। देखिए ध्यान दीजिए, एक बार क्वेश्चन को फिर पढ़ लीजिए। कह रहा विक्रय मूल्य को दोगुना कर दिया जाए तो लाभ प्रतिशत तीन गुना हो जाता है। देखो भैया बहुत ही सिंपल वे में इसको आप लोग कर सकते हो घर बैठे, आ, कोई भी हैरानी परेशानी की बात नहीं है। आ, मैं रेड कलर का मार्कर ले लेता हूँ, ये लो। चलो आ, मान लेते हैं हम यहाँ पर कुछ चीज़ें मानेंगे कि इनका क्रय मूल्य यानी कि सी पी एक्स है, ठीक है, इसको आपको मानना होगा। और ये मान लो भैया सी पी एक्स है और इनका एस पी मान लो वाई है, ठीक है, इसको रट लेना आप, हमने माना है क्रय मूल्य एक्स है और विक्रय मूल्य क्या है, वाई है। अब अगर ये एक्स है और ये वाई है तो इसी स्थिति में लाभ क्या होगा, जरा सोचो। पी इक्वल होगा S P minus S P मतलब सेलिंग प्राइस सी पी, यही तो होगा ना। और एस पी अभी मैंने माना है क्या, वाई माना है, और सी पी क्या है, एक्स माना है। इस तरह से लाभ बराबर क्या हो जाएगा, वाई माइनस एक्स हो जाएगा। लेकिन अब प्रश्नानुसार हमें इसमें कुछ और भी चीज़ें करनी है, वो ध्यान दो क्या करनी है। आगे कहता है इसमें कि यदि उसको दो गुना कर दिया जाए, किसको, विक्रय मूल्य को दो गुना कर दिया जाए, मतलब ये ये इसको दो गुना कर दिया जाए एसपी को, ठीक है, एसपी साहिबा को क्या कर दिया जाए, इनको दो गुना कर दिया जाए तो लाभ तीन गुना हो जाता है। रुको मैं उसको भी दिखाऊंगा, अभी टेंशन न लेना, फिर से दिखाऊंगा जो मिटाया है, ठीक है। चलो अब एसपी को दो गुना कर दो भैया, ये टू आई हो जाएंगे बाबू, इस तरह से लाभ आपका बदल जाएगा। हाँ अगर ये टू आई हो जाएंगे, इस तरह से जो नया लाभ आपका आएगा टू आई माइनस एक्स आएगा। भाई पहले जब वाई था तो वाई माइनस एक्स था, अब टू आई हो गया तो वाई माइनस एक्स नहीं हो जाएगा। और कह रहा था ऐसी स्थिति में लाभ जो है वो तीन गुना हो जाएगा, लाभ क्या हो जाएगा, तीन गुना हो जाएगा। तो देखो अब इसको क्या करोगे, ये तो ठीक है, अब आप करोगे प्रश्नानुसार, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, ठीक है। चलो अकॉर्डिंग टू द जब क्वेश्चन करोगे तो आपका ये हो जाएगा वाई माइनस एक्स, ये पहले था, ठीक है, और बराबर जब इसको दो गुना किया तो टू आई माइनस एक्स हो गया। अब समझ में आया, ये पहले का था और ये उसको दो गुना करने के बाद आया टू आई माइनस एक्स, लेकिन कह रहा है कि अगर इसको दो गुना करोगे तो ये तीन गुना हो जाएगा। ये चीज़ तो कहा था, कुछ और कहा था। इसको हल कर लो, इसको हल कर लो, तीन का वाई में गुणा करोगे तीन वाई हो जाएगा, ये टू वाई इधर आएगा घट जाएगा बच्चा, इस तरह से वाई बराबर क्या हो जाएगा, ये कोष्ठक खुलेगा तीन एक्स और ये माइनस का एक्स इसमें से घटेगा तो टू एक्स हो जाएगा, तो ये वाई का मान क्या आएगा, टू एक्स आ जाएगा। कितना आएगा, वाई का मान टू एक्स आ जाएगा। इसमें किसी को कोई लफड़ा नहीं ना, कोई मुसीबत नहीं ना, वाई इक्वल क्या आएगा, टू एक्स, इतना ठीक है। यानी वाई का मान क्या आ गया, टू एक्स आ गया। अब हम चलते हैं प्रॉफिट पर। रियल में जो प्रॉफिट होगी वो क्या होगा, आप सभी को पता है कि लाभ बराबर होता है विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य, यानी कि S P minus C P होता है। तो इस तरह से आपका जो प्रॉफिट आएगा S P minus C P, S P Y और सी पी एक्स, ये ठीक है इतना, इसमें कोई दिक्कत नहीं। वाई का मान अभी टू एक्स आया है, अभी भी मैंने निकाला है एक्स, फाइनल में एक्स आ जाएगा। यानी आपको पता है कि जो लाभ हो रहा है टोटल एक्स का हो रहा है। आपसे प्रतिशत लाभ पूछ रहा था ना, प्रतिशत लाभ पूछ रहा था ना, चलो मैं वो भी दिखा देता हूँ। तो भैया प्रतिशत लाभ निकालोगे बाबू तो क्या हो जाएगा, देखो आपका ये सूत्र होता है लाभ, प्रतिशत लाभ बराबर होता है लाभ गुणे सौ बटा क्रय मूल्य। हम्म तो प्रतिशत लाभ ये हिंदी में लिख लो, होता है लाभ गुणे सौ, लाभ यक्स का है, प्रॉफिट यक्स का है, अपान सी पी, सी पी मतलब क्रय मूल्य, सी पी अभी अभी मैंने माना था, यक्स माना था, आपको दिखाया था, ये सी पी सी पी कट जाएगा, लाभ प्रतिशत बराबर क्या हो जाएगा हंड्रेड, यानी आप कह सकते हो हंड्रेड परसेंट का लाभ हुआ। कितने का लाभ हुआ, हंड्रेड परसेंट का लाभ हुआ। और कब हुआ हंड्रेड परसेंट का लाभ, ये हंड्रेड परसेंट का लाभ तब हुआ जब क्या था क्वेश्चन में, जब विक्रय मूल्य दोगुना कर दिया जाए लाभ तीन गुना हो जाता है, तो ऐसी स्थिति में जो लाभ का प्रतिशत है वो क्या होगा, हंड्रेड परसेंट होगा। समझ में आया ना। इस तरह के आपके ये आठ क्वेश्चन हो चुके हैं, जल्दी से इन्हें नोट कर लो फटाफट, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। और हाँ, वैसे मुझे लग रहा है आज का जो है टाइम ओवर होता है, क्योंकि क्लास काफ़ी टाइम हो गया चलते हुए, तो बंद करते हैं यहीं पर। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप निसंकोच पूछ सकते हैं। हाँ, अगर आप सोच रहे हो कि इसको हम बोर्ड पे नहीं करवा रहे हैं तो आप टेंशन न लेना, हम इसको बोर्ड पे भी करवा देंगे, ठीक है। आप बता देना मुझे कमेंट करके कि हाँ इसको बोर्ड पे करवाया जाए। और जो बच्चे PVRstudy ऐप में प्रीमियम क्लास लिए हैं वो फ़ोन करके बता देंगे और उनके लिए अलग से क्लास उपलब्ध करा दी जाएगी अगर उनको इस वीडियो में कोई कन्फ्यूजन होगी तो, ठीक है। ये नंबर नोट कर लें अगर आप क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं या फिर आप कोई भी सवाल हमसे करना चाहते हैं। लेकिन एक बात ध्यान रहे कि इस नंबर पे या व्हाट्सएप के गणित का कोई क्वेश्चन नहीं बताया जाता है, क्योंकि ये मैंने रिसीव करता हूँ, हमारे मित्र लोग रिसीव करते हैं। तो आपको सिर्फ और सिर्फ क्लास के बारे में इन्फॉर्मेशन दे सकते हो, वो बाकी कोई क्लास नहीं दे सकते हैं कि व्हाट्सएप पे कोई क्लास दे दें, व्हाट्सएप पे कोई क्वेश्चन भेज दें, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। PVRstudy या प्ले स्टोर से जरूर डाउनलोड करें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।